अगैं है अग्कुट करने चाहिए कि जैसे की आपको किसी रश वाले एरिया से आप बोल सकते हैं कि किसी सेफ प्लेस पर चले जाना चाहिए किसी शेड़ों के नीचे हो जैसे आप किसी खुले एरिया में नहीं होना चाहिए लाइटनिंग जो स्ट्राइक होगी वो खूले एरिया में होती है इसलिए खुद को सेफ रखने के लिए आपको ऐसे ओपन सर्फेस पर या जैसे की खेतों में या रूड पर इस तरह से नहीं खड़े रहना चाहिए दूसरा है आपको किसी ग्राउंड पर नहीं लेटना या पैटना चाहिए ठीक है आप डू नाट टेक अ शेल्टर अंडर ट्री बिकॉस्ट्री प्रोवाइड अ गूड कंड़क्टर पाथ आफ लाइटनिंग जैसे कि अभी आपने देखा था कि सबसे ज़दा ट्री जो होती है वो कंड़क्टिविटी अच्छी पास कर देते तो लाइटनिंग प्रोसेस जो होती है वो ट्रीज पर ज्यादा होती है ठीक है तो इसलिए मैं किसी पैड़े के नीचे नहीं खड़े रहना चाहिए अगर आप रश में खड़े है तो आपको एक दूसरे से पंदरा फीट की दूरी बना लेनी चाहिए ठीक है और जितनी भी वाटर बॉड़ी से उनसे भी दूर खड़े रहना चाहिए क्योंकि वाटर भी बहुत अच्छा कंड़क्टर होता है तो जितने भी इलेक्रिक चार स्कूटर, मोटर बाइक, स्ट्रैक्टर, ओपन कार्स, ओपन फिल्ड वहाँ पर हमें नहीं खड़े रहना चाहिए क्योंकि लाइटनिंग जो स्ट्राइक होगी वो सीधे हमारे उपर आ सकती है नाव क्विकली कम डाउन फ्रॉम अलिवेटेड प्लेस वकर आप कि आप उपर चड़े हुए तो तुरंत नीचे आ जाना चाहिए सेकेंड नेक्स्ट आपका अगर आप किसी फॉरेस्ट एरिया में है जंगल वाले ठीक है तो किसी छोटे पेड की शेल्टर पर आना चाहिए क्योंकि छोटे पेडों पर चार्ज जो होते वो क्लाउट से जिसके कारण वहां पर लाइटनिंग के चांसे कम होते एस कंपर्ड टॉल ट्रीज में ठीक है अपियर एस स्मॉल आज यू कें क्रोफिंग ओन और यूर नीज ऑन दे ग्राउंड अगर आप खुले में है और अपको सटन कोई शेल्टर नहीं मिल पा रहा है तो आप इस तर तरीके से अपने घुटनों के बल पर बैट सकते हैं ठीक है ऐसा कने से आपकी जो लैंथ है वो कम हो जाएगी और क्लाउट साथ की डिस्टेंस कम से कम होगी ठीक है और दोनों हाथ को इस तरीके से रखकर आपको इस पोजिशन में बैट जाना चाहिए जिसमांगी साइज अगर आप घर के अंदर है और बाहर लाइटनिंग हो रही है थंडर की आवाज आपको सुनाई दे रही है तो आपको क्या सप्टी रखना चाहिए अब आपको इलेक्ट्रिकल अप्लाइंस अब जितने भी यूज करते हो उस टाइंग पर लाइटनिंग के टाइंग पर जैसे टीवी एसी हैं कंप्यूटर्स हैं इन सभी यह सभी एक्सिलेंट कंडॉक्टर होते हैं एलेक्ट्रिसिटी के तो इन्हें अनप्लग कर चाहिए क्योंकि वाटर भी एक्सिलेंट कंडॉक्टर होता है सपोज करो वह लाइटनिंग किसी के घर पर ही स्ट्राइक हो भी और वह अपने बात्रूम में नार आए तो वह जो चार्जे से वह पूरे घर पर फैल जाएंगे और लाइटनिंग याने वाटर भी तो अंडर स्ट्राम के टाइम पर इन सभी ऑबजेक्ट के जो कांटेक्टे वह अवाइट करने चाहिए ठीक है जैसे मोबाइल फोन से कॉर्डलेस फोन से इन सभी को स्विच आफ कर देना चाहिए और प्लंबिंग लाइन जो होती है उससे भी अलग रखना चाहिए जैसे जो मैटल की बनी होती है जो कि मैटल गुड कंड़क्टर होता है ठीक है तो ऐसी कोई चीज है हमारे असपस तो से हमें दूर घर से कर लेनी चाहिए लाइटनिंग बहुत इंपोर्टेंट डूल प्ले मैजर करती है नाइट्रोजन साइकल को चलाने में हमें पता है के हमारे नेचर में जो नाइट्रोजन कैसे वो सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है और इसकी भी एक साइकल चलती रहती है जो एवाटीक और करने का काम करती है क्योंकि lightning होगी तो जो heat or light release होती है lightning के दिवरान वो उनके combination से जो atmosphere में present nitrogen gas होती है और oxygen होती है वो आपस में reaction कर जाती है और reaction करने से nitrogen के oxide बनाती है और यह oxide water के साथ dissolve होकर nitric acid बनाते हैं और nitric acid बारिश के थ्रू कहां आ जाता है उस मिट्टी में या soil में आकर मिल जाता है और soil से soil में आकर वो nitrate के form में soil में mix हो जाता है ठीक है और यह जब plant grow करते हैं तो वो soil से nitrates के form में इस nitrogen को गेन करते हैं और इस तरह से plant के लिए एक nutrition का काम करता है क्योंकि plant को भी growth करने के लिए जो nitrate की required होती है वो इस nitrogen cycle के fix होने के कारण मिल जाता है ठीक है lightning process के थुरू nitrogen cycle अच्छे से conduct होती है second है ozone layer is the atmospheric absorb harmful ultraviolet rays of sunlight and protect the living organism from its harmful effect electric discharge during the lightning result in the formation of ozone अब देखो हमें पता है कि जो ozone layer होती है atmosphere में वो हमारी ultraviolet rays को गेन कर लेती है और उसके harmful effects से हमें बचाती है पर जब lightning होती है तो ozone गेस बनती है जब oxygen present होती है उस oxygen से ozone gas बनती है और यही ozone gas एक layer protection layer की तरह काम करती है ठीक है और साथ में हमें यह देखरे को बिलता है कि जितना भी evolution होता है life पर जितनी भी life possible है ठीक है या life में जो नए नए जीव बनते है जो changes हाते है एक जीव से दूसर जीव बनने तक ठीक है उसके लिए कहीं न कहीं lightning भी responsible होती है ठीक है तोकि इसकी heat और जो light है दोनों का effect पढ़ता है किसी भी living organism पर next phenomena हम देखेंगे जैसे lighting और थंडर के बारे में हमने पढ़ा next आपका earthquake earthquake आप सभी जानते और छोटी classes में पढ़ चुके होंगे कि sudden shaking of the earth crust which lasts for a very short time याने कि एक बहुत short time interval के लिए अर्थ का shake हो जाना shaking होना याने की हल्चल होना अर्थ के अंदर अर्थ की crust में उसे हम earthquake कहते हैं ऐसा क्यों होता है यह earth crust याने earth के सबसे middle part जो होता है center part होता है earth हमारी sphere की तरह होती है और उसका सबसे center part crust कहलाता है तो earth crust के अंदर जब disturbance आ जाता है तो उसका एक shock आपको earth की surface तक फील होता है और जिसे हम earthquake कहते हैं earth के अंदर जितनी भी energy stored होती है वो जैसे जैसे अंदर की तरफ आप जाते जाएंगे तो वो suddenly ज्यादा amount में store होती जाएगी और आपने देखा होगा कि वो energy जो है उसके कारण अगर कोई disturbance आ जाता है तो वो suddenly release होती है एक shock के form में ठीक है और जिसके कारण कहीं जो अर्थ के अंदर जो rocks है चटाने है उसको एक जटका लगता है और चटाने की structure या rocks की structure तूटने लग जाती है और वो तूटती तूटती जो disturbance है वो उपर अपर सर्फेस तक create कर देती है और जिसको हम earthquake कहते है एक earthquake जो भूज में आया था 26 जनवरी को 2001 में देखो इस तरह के से सारा लॉस प्रॉपर्टी का होता है बड़ी बड़ी को समझना जरूरी होता है तो आपको basically पता होगा कि earth जो होती है वो three layer से बनी होती है crust mantal और core ठीक है अर्थ का अगर हम 3D view देखे तो कुछ इस तरह से होता है जो सबसे inner core होती है ठीक है यह yellow light yellow color में inner core है और जो dark yellow color है उससे हम outer core कहते है फिर यह वाला आता है यह पूरा जो कर का mental के और सबसे हूपर वाला जो blue part वह वा क्रस्ट कहलाता है ठीक है तो crust mantle core अब देखो क्रस्ट जो होती है वो सबसे outer surface होती और core जो होती है inner surface होती है ठीक है तो जब disturbance यहाँ से create होगा अंदर से तो disturbance create होता हुआ उपर तक आता है और उपर तक आने के कारण earthquake होता है ठी किसे डिस्टर्बेंस होता है एक दम शौक लगता है चटाने कैसे ठूपती है यह हम इसमें देखेंगे अब क्रस्ट वैंटल कोर में क्या डिफरेंस है उसके बारे में पहले हम थीकने पोजिशन ऑफ लेयर की बात करते हैं तो सबसे आउटर मोस्ट है यह सेंटरल में हैं और यह इनर मोस्ट होती है ठीकने इसकी बात करते हैं तो यह कहां तक होती है 5-10 किलो मेटर यानि अर्थ को जब आप डिक करना शुरू करेंगे तो 5-10 किलो मेटर तक ठीक है कहां से ओशियन प्रोड से यानि समूद्र की सता से वहां तक क्रस्ट पाया जाता है ठीक है और यह कितना मोटा होता है 30-50 किलो मेटर उसी तरह मैंटल की बात करते हैं तो यह जो इसकी डेफ्ट होती है 2900 किलो मेटर होती है क्रस्ट के बेस से यानि क्रस्ट खतम होता है उसके मैंटल चुरू होता है तो क्रस्ट जाओं खतम होता है वहां से 2900 किलो मेटर तक की रेंज इसकी होती है ठीक है और यह place to place vary होती है क्योंकि हर जगा एकदम plane नहीं है हमारी earth surface भी हमें पता है तो यह कहीं 2830 से 2890 km थीक होती है इसलिए place to place vary भी करती रहती है कोर को देखेंगे तो जहां mental खतम होता है वहां से 6360 km की यह length तक यह गहराई तक यह extent होती है ठीक है और 3400 km थीक लेया होती है composition की बात करते हैं तो crust के अंदर rocks species होते हैं बड़े बड़े ठीक है और कुछ lighter substance भी पाये जाते हैं याने की जैसे sand particles है इसी rock के छोटे टुकडे हम सबसे पहले जब टीक करना शुरू करते हैं तो उपर हमें soil मिलती है फिर हमें उससे चोटे particles मिलते हैं फिर धीरे धीरे बड़े पीस मिलने लग जाते हैं और फिर पूरी rocks मिलना शुरू हो जाती है तो जैसे जैसे हम वहां पर आर्थ को देखते जाएंगे क्रस्टर सर्फेस को तो सारे particle हमें बड़े-बड़े मिलने के बाद हमें एक बड़े-बड़े rocks के टुकडे मिलना शुरू हो जाते हैं और फिर rocks मिलती है ठीक है और जहां rocks मिलना शुरू कर जाती है बस वहीं से mental की स्टार्ट होती है और mental में specially iron and magnesium की बड़ी-बड़ी rocks प होती है यह मेंट ओं में होती है ठीक है पिगली वी अवस्ता में होती है पैरामीटर की बात करते हैं state of matter तो जो क्रस्ट होता है वह सॉलिड होता है mental high pressure के कारण इसकी जो rocks होती ही वह सॉलिड स्टेट में होती है कभी-कभी इनर लेयर के अंदर यह रॉक से होती वह पिगली सबसे मॉल्टन स्टेट में होती है इसके अंदर लेकिन जो इनर वाली कोर है वह अगें एक सॉलिड बोल होता है ठीक है अब हम पढ़ेंगे causes of earthquake earthquake actually कैसे आता है तो उसके कारण क्या क्या है तो सबसे पहले tectonic plates जो होती है ठीक है उसके movement के कारण ऐसा होता है volcanic eruption याने की ज्वाला मुखी का फटना क्योंकि high pressure से जब यह सारी molten metal है और से एकदम बाहर की तरफ आती है तो वह पूरे structure को disturb कर देती है जिसके कारण अर्थ को आ जाता है dislocation of the crust and underground nuclear explosion crust में किसी भी crust surface का एकदम dislocate हो जाना या अपनी जगा से खसक जाना इसको fault भी कहते है ऐसा हो जाना या फिर कोई nuclear explosion या फिर nuclear bomb का फटना ठीक है तो इस तरह से कोई धमाका होने के कारण जो vibration होता है उसके कारण भी earthquake आते है तो सबसे पहले tectonic plate के movement के बारे में हम समझेंगे हमें पता है कि earth की surface है वो कभी भी continuous नहीं है वो कहीं pieces या बोल सकते है कि कहीं सारे टुकडों से मिलकर बनी हुई है ठीक है और कहीं बड़े बड़े piece जो होते है चट्टानों के मैंने आपको बताया था कि पहले टुकड़े आते है जब हम मारत को अडीक करना खोदना शुरू करते हैं तो मिट्टी के बाद उससे बड़े पार्टिकल फिर और बड़े पार्टिकल और फिर दीरे आपको rocks के pieces मिलना शुरू हो जाएंगे तो जो crust surface होती है उसमें almost rock के pieces पाय जाते हैं जिसे हम कहते है टेक्टोनिक प्लेट ठीक है अब यह टेक्टोनिक प्लेट क्या होती है आपस में बड़े बड़े blocks है जो एक दूसरे से fit है फिट है मतलब ठोस structure है याने कि एक दूसरे के साथ एक fixed way में जम्मे होए है ठीक है अब होता क्या है कि यह जो टेक्टोनिक प्लेट है ठीक है यह चोटी-चोटी कई सारी एसी plates होती है plates के रूप में जम्में होते हैं और जमते-जमते जब इस प्लेट के बीच में से एक द अर्थक्वेक आ जाता है तो देखेंगे हम द्यू टू दस्लो मूमेंट ठीक है जिसको हम बोलते हैं कन्वेक्शन करंड अर्थ के अंदर चलती है और यह जो प्लेट होती है जो एक दूसरे के उपर प्रॉपरली अरेंज है या एक दूसरे के पास प्रॉपरली फिक्स हो और कोई ऊसीन या बड़ी वाटर बॉडी है उसके इंटरर्ल स्टक्चर में जैसे ही वाटर का फ्लों आता है या वाटर का एक्स्ट्रा प्रेशर आता है तो भी इस टेक्टोनीक प्लेट पर स्टीच टकलों होता है पर तूझेत शूटे चुशट काफी स्लों होता दीरे जब यह tectonic plate खसकने लग जाती हैं तो यह चोटा चोटा चेंज काफी बड़े change में convert हो जाता है और बड़े change में convert होने के कारण आपको यहां कुछ piece दिखाई दे रहे होंगे यह rocks के इस तरह से धीरे-धीरे खसकने के कारण यह अपनी position से dislocate हो जाती है और dislocate होने के कारण य यह tectonic plate जो होती है यह break भी हो जाती है और यह break होगी तो अपने पास वाली दूसरी जमिमी ब्रेक को जो rocks होती है उसको भी disrupt कर देती है कुछ इस तरीके से यह जैसे इस तरह से ऐसे भी खसक सकती है आपस में इस तरह से आ जाएगी तो यह वाला दोनों का हिससा बीच में और यह वाला हिससा तूट जाएगा तूट जाने के कारण यह अपने आसपास वाले पर एक जर्क देगा या ऐसे भी दूनों दूर दूर भी जा सकती है तो इस तरह का movement tectonic plate का हो जाता है जिसके कारण earthquake generate होता है ठीक है और एक tremor या बोल सकते कि अगर एक plate में यह खसकने क के कारण जो vibration आया है वो vibration दूसी plate तक भी जाता है और यही vibration पहुचता-पहुचता सबसे अपर surface तक चला जाता है और जब यह vibration जहां से शुरुवात हुई है उस point से अपर surface तक पहुचते पहुचते ही vibration काफी बढ़ जाता है क्योंकि यह दूसी plate को भी disturb करता हुआ उपर क तरह आता है और ऐसा होते होते सर्फेस तक आते हैं इसकी एनर्जी इतनी फास्ट होती है जिसका इफेक्ट काफी हामफुल होता है second cause है अपका volcanic eruption volcanic eruption का मतलब होता है कि earth crust से जब बहुत सारी molten metal एक high pressure के साथ बाहर आती है तो ये अपने साथ hot gases भी लाती है और ऐसा करने से जब ये बहुत high pressure से release होती है बाहर की तरफ जैसा आपको image में शो किया है तो इस तरह से पूरी earth के अंदर एक vibration आ जाता है क्योंकि ये high pressure से hot gases और molten metal दोनों बाहर आ चुका है तो earth में vibration create करता हुआ ये बाहर निकलता है और इसी vibration के कारण earthquake आने के chances होते है third है अपका dislocation और fault on the crust हमने देखा है कि कई millions year पहले जो भी tectonic plate होती है ठीक है वो कभी कभी normally displace ना होते हुए weak हो जाती है कमजोर हो जाती है ठीक है और जहां कमजोर होना मतलब उसमें crack आ जाना या वह point जहांपर वह बहुत weak है वहां से उसके खसकने के chances जाता है डस्प्लेस होने के उस point को हम कहते है fault और वो fault धीरे धीरे टेक्टोनिक plate की boundary तक पहुच जाता है और इस तरह टेक्टोनिक plate break हो जाती है और उसका एक चोटा सा शौक धीरे धीरे सारी plate पर transfer होता हुआ earthquake का कारण बनता है ठीक है और ऐसे जहां जहां पर ऐसे फॉल्ट पाए जाते हैं उसको हम सिस्मिक और fault zone कहते हैं इंडिया की बात करते हैं तो सबसे most threatened area जो होता है जहां पर ऐसे fault आने के ज्यादा तर reason है वो है कश्मीर western and central हिमालिया and whole the north east part runoff kach Rajasthan and the Indo Gangetic plane some areas of South India also fall in the danger zone जहां पर tectonic plate इसी तरह weak हो जाती और तूट जाती और इसके कारण अर्थक्विक आने के chances होते हैं next is underground nuclear explosion ठीक है कभी-कभी nuclear explosion होने के कारण बहुत fast vibration आता है और vibration आने के कारण earthquake generate हो जाता है उस particular area में कुछ important terms हम पढ़ेंगे earthquake से related हैं जैसे कि seismic focus focus मतलब एक ऐसा place जहां पर earthquake का origin है जहां से earthquake का disturbance या vibration start होता है अर्थ के अंदर वो point कहलाता है seismic focus दूसरा होता है focal depth focal depth मतलब वह depth है जहां पर seismic focus पाया जाता है अर्थ की surface से जितनी भी गहराई पर seismic focus होता है यानि जहां से disturbance हुआ है वह आपका focal depth कहलाता है earthquake having a focal depth of 60 to 70 km called shallow मतलब अगर ओरीजिनेशन अर्थ क्विक का कितना गहरा हुआ है 60 से 70 km तक की depth में हुआ है अर्थ सर्फेस से तो उसे हम shallow कहते हैं और 70 से 300 km के बीच में हुआ है तो intermediate कहते हैं और अगर 700 km से ज्यादा हुआ है तो उसे हम deep कहते हैं अब epicenter की बात करते हैं epicenter क्या होता है earth surface पर वह point होता है जो just किसके उपर होता है जहां पर origin होता है earthquake का यानि कि seismic focus के just उपर वाला point जो earth surface पर पाया जाता है उसे हम epicenter कहते हैं seismic waves मतलब एक ऐसी wave जहां से earthquake का vibration generate हुआ है होती है जो earth surface के अंदर से start हुआ जो earthquake होता है वहां से generate होती हुआ उपर की तरफ आती है वह earthquake sorry seismic wave कहलाती है shock waves कहलाती है इस diagram से आप अच्छे से समझ सकते हो जैसे यह tectonic plate है ठीक है tectonic plate की weakness होने के कारण कहीं से fault आ गया और यह इसमें दरार आ गई इस तरह से tectonic plate तूट गई तो वह point जहां से origination हुआ है इसका week होना शुरू हुआ है वह seismic focus कहलाएगा seismic focus के just उपर अर्थ सर्फेस पर इसके just उपर की तरफ अर्थ सर्फेस पर जो point होता है उसे उपर epicenter कहते है ठीक है और यह fault है fault मतलब यह crack यह पूरा crack fault कहलाता है यह अर्थ सर्फेस हो गई आपकी seismic wave मसलब जहां से crack आया और यह तूटी तो इसका जो vibrations है यह waveform की तरह पूरी plate के अंदर generate हो चुका है और यह vibration दीरे दीरे इसके उपर फिर दूसरी उपर फिर और उपर वाली जितनी भी वह होगी टेक्टोनिक plates होगी सब तरह transfer होता होता अर्थ सर्फेस तक आ जाएगा तो इस तरह जो vibrations है यह seismic wave कहलाता है जो बुकम पाने का यह अर्थ जनरेट होने का कारण होता है ठीक है अब सिस्मो ग्राफ की बात करते हैं तो एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जिसके कारण आप यह जो वेव जनरेट हुई है ना इसकी intensity मेजर कर सकते हो सिस्मिक वेव हैं सिस्मिक वेव की intensity आप मैजर कर सकते हो कि कितना fast vibration है कितना slow vibration है जिससे हमें यह पता चल जाएगा कि जो earthquake generate हुआ है वो बहुत high intensity का या low intensity का है ऐसा जो graph होता है वो seismograph कहलाता है हमें पता है कि जो shock wave या seismic wave होगी वो सारी ही direction में travel करती हुई आईगी जैसे यह, यहां से generate हुई लेकिन है इस तरह से पूरी earth surface पर travel करती हुई आ रही है, उपर तक, ठीक हैं, तो seismograph हम कहां लगा के रखते हैं, earth surface के उपर की तरफ, और यह इस vibrations को measure कर लेता है और इसका एक graph तैयर करता है, जिसे हमें earthquake की intensity पत को cringe एक शेक करती है और जो सेस्मोग्राफ है उसका बेस अर्थ पर फिक्स कर रखा है तो जैसे यह वाइब्रेशन आता है थीक है तो इस वाइब्रेशन से आपने लाओ उती जिसको आप थ्रेट से या धागे से लटका देते हो इस बॉब को अटेज किया गया है और उस बॉब से नीचे पैंडूलम है ठीक है यह निडल एक नीचे जो फ्री मुवेबल होती है ठीक है और एक रोल रखा है आपने इस रोल के उपर क्या होता है पेपर की लंबी सी स्ट सिस्मो ग्राफ प्लोट करता जाएगा और जितना फास्ट वाइब्रेशन होगा उतना ग्रा अंटेंशिट हो ज्यादा शो करेंगा और कम होगा थो ग्राफ की इंडैंसिटी कंश ओ करेंगा ठीक है तो इस तरह अग दो अर्ग के शेकिंग होने सिस्मोग्राफ है कि पूरा इंस्टूमेंट। लेकिन पेपर स्ट्रिप जिस पर पलॉट ह CT हमें तितर आपने guys किला में संस Got a significant है। यहां पर हूकर को रिकृप्टम एक Label मुम करें एखला है इस तरह फिर्द किन सिस्मोग्राफ आप इस तरह न्स पर और देना चाहिए यह वहां पर ज्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा तो यह सारे चीजे अर्थकुए के magnitude को measure करने के लिए Richter scale का use किया जाता है अब magnitude of earthquake की बात की है तो यहां पर हम देखेंगे कि earthquake का magnitude कैसे measure किया जाता है उसकी जो seismic wave है यह जो wave आई ना उसका amplitude से की जाती है अगर यह बहुत उंटी और ऐसे बनती है magnitude measure करने के लिए और जो आपको जितनी भी अर्थविक के focus से energy release होती है उस energy के according यह आपको बता देती है कि उसका magnitude कितना है ठीक है यह चार्ल्स ए एफ रिक्टर से एफ रिक्टर ने इसे derive किया था और इसे knowledge में लाया गया था ठीक है इसकी value 0 से 10 तक होती है अब जो scale होती है वो logarithmic होती है यहने कि value जो होती है scale के अंदर ठीक वो 1 correspond to 10 times change in the energy associate with the earthquake earthquake के energy जो associate होती है उसका 1 का 10 times करके बताती है for example है कि मालो अर्थक्विक का magnitude 5.0 magnitude है ठीक है तो उसका 10 times more powerful बताती है उस अर्थक्विक से ठीक याने कि अर्थक्विक का जो powerful magnitude जो होगा magnitude वो क्या होगा 4.0 magnitude का होगा ठीक है अब मालो के एक अर्थक्विक है 5.0 magnitude का तो उसका 100 times more powerful than अर्थक्विक वो क्या होगा 3 magnitude होगा मतलब एक एक जो इसके point होते है वो 10 10 के multiple होते है अगर real में magnitude 4.0 का है तो scale पर value क्या आएगी 5.0 अगर उसका 10 times खरेगी तो लेकिन अगर scale पर हमें जो value मिल रही है वो 5 मिल रही है इसका मतलब क्या है कि original value 3 होगी तब जाके वो उसका 100 time करके बताती है ठीक है तो यह 10 10 का multiple ह होता है जो इसके effect को show खरने में help करता है now damaging effect of earthquake तो आपको पता है कि human made structure जितनी भी यह जो बड़े-बड़े construction होते बिल्डिंग, railway track, road, bridges, factories, dream, etc. यह सब पूरी तरह से destroy हो जाते है और इसके कारण कई सारा property loss होता है कई बड़ी-बड़ी structure आपस में टकरा जाती है और कुछ लोग मर जाते है फिर उसके कारण क्या होता है जो fire या आग भी लग सकती है earthquake के कारण क्योंकि जब आपस में disturbance होता है तो दो पेड़ उचे-उचे भी आपस में टकराते है जिसके कारण sparking हो जाती है electric soft circuit याने electric city के pole आपस में गिर जाते है टकराते है तो short circuit हो जाता है ठीक अगला है tremors in healy areas and the mountains cause a landslide अब भूस खलन जैसी process होती है याने healy areas पर अगर कोई construction बना हुआ है बड़े बड़े घर बने हुए है तो वो सब अर्थक्वेक के कारण mountain और healy area की जो plates होती है जो पत्थर होते है वो खसकने लग जाते है land slide होना शुरू हो जाता है जिसके कारण कई सारे लोगों की जान भी चले जाती है और उनके घर भी तूट जाते हैं सिवर सिस्टम जो होती है वो बस्ट हो जाती है करकि अर्थक्वेक के कारण कई pipeline फूट जाती है उसके उपर construction तूटने के कारण तो कई बार चौक या जा इसके बार घरों में पानी चला जाता है तो यह सब अर्थक्वेक के कारण भी हो जाता है एपडेमिक कहते है जिसे अर्थक्वेक द चेंजड अगे की तरफ नहीं बढ़ पाता और इसके कारण भी चोंग या फ्लड की कंडिशन भी बन जाती है कम्मिनिकेशन सिस्टम जो होती है वो पूरी तरह से डिस्ट्रॉइ हो जाती है क्योंकि कहीं वायर्स या पोल्स होते वो तूट जाते हैं ठीक और पोल्स अपरूटेड होने के कारएंट जो मोबाइल फोन उनके टावर प्रॉपर वर्क नहीं कर पाते हैं तो मोबाइल फोन या कम्यूनिकेशन सिस्टम पर भी एफेक्ट पड़ता है अर्थक्विक अंडर दा ओशियन फ्लोर सम टाइम जनरेट पावरफुल सी वेवस काल्ड तूनामी और यही अर्थक्विक का वाइबरेशन अगर ओशियन या सीज के अंदर चला जाता है तो वहाँ पर वाटर वेवस में इतना डिस्टरबेंस आता है जिसके कारण सुनामी या फ्लोर्ड की कंडिशन जनरेट होती है और जिसके जो विट होती है वो 100 to 200 किलो मेटर होती है और hundreds of किलो मेटर की depth से ये वेव जनरेट होती हुई और वाटर वेव से जन्रेट होती हुई कितनी स्पीड से आती है 700-800 किलो मेटर पर आर की स्पीड से यह लैंड की तरफ मूं करती है और जिसे हम सुनामी कहते हैं जिसके कारण लौस होता है लाइफ का भी एस वेल एस प्रॉपर्टी का भी ठीक है तो कोस्टल रिजन तो पू पहले हम आउट्डोर सेफटी के बारे में पढ़ते हैं, तो हाईली सिस्मिक जो होता है, जहां पर आयदिन अर्थ कविकाने के चांसे से, ठीक है, वहाँ पर जो माटेरियल कंस्ट्रक्शन होता है, वो लाइट यूज करना चाहिए, जैसे मुद और टीमबर के घर होते हैं, जो लाइट बेट कंस्ट्रक्शन होते हैं, ज्यादा उंची बड़ी बिल्डिंग और हैवी कंस्ट्रक्शन नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमें पता है कि इसके कारण जो लाइफ होता है, या कुछ लोग भी मर सकते हैं, दबकर और साथ में, जितना पैसा लगाकर हम कंस्ट जो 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 आपकर नहीं करना चाहिए, ता कि छोटे फोटे वाइब्रेशन का उट पर एफेक्ट ना पड़े और नीचे ना गिरे, और बिल्डिंग शुड हैवा फायर फाइटिंग एक्विपमेंट्स क्योंकि कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि अ पर फाइटिंग एलिमेंट्स होना चाहिए, जिससे हम आपको भूजा सकें, ठीक है, और जो ओपनिंग डोर्स बनाये जाते हैं, वो आउटवर्ड होने चाहिए, मतला आपके घर के दरवाजे अंदर की तरफ खुलते हुए नहीं होने चाहिए, क्योंकि अंदर से अगर को टूट गई तो मैं तुरंत ही बाहर की तरफ चले जाना चाहिए, ठीक है, अब अगर आप किसी कार या बस के अंदर ट्रावल कर रहे हो, तो उसे बाहर ना आओ, और आपके ड्राइवर को कहो कि जो ओपन एरिया है, ठीक है, वहां से भी कार निकाले और स्लोली मतलब जो ट चाहिए, अगर ब्रीज या ट्रीज या ऐसे कोई एरिया आ जाते है, तो मूँ अवे फ्रॉम दे बिल्डिंग, अकर आप नॉर्मली वॉक कर रहे हो, आपको इसा लग रहा है वाइब्रेशन, तो आपको बिल्डिंग से, ट्रीज से, फ्लाय ओवर ब्रीज है, ओवर हैड केबल लाइन से, इन सबी से दूर हो जाना चाहिए, ठीक है, उसके साथ ही इंडोर सेफटी में, आपको घर के अंदर अगर ऐसा कुछ फील हो रहा है अर्थक्विक का, तो आपको तुरंती किसी टेबल के नीचे जाकर बैट जाना चाहिए, ठीक है, जब तक कि वाइब्रे वाइब्रेशन के कारण, तो उससे आपका सर डेमेज नहीं होना चाहिए, उसे पीलो से ढग लेना चाहिए, ठीक है, अगर आप मैनेज कर सकते हो बाहर की तरफ आना आपके घर से, ठीक, तो घर से बाहर आकर किसी ओपन स्पेस की तरफ खड़े हो जाना चाहिए, जैसे ठीक है, जहां पर आपके ऊपर कुछ गिरने के चांसे ना हो, stay away from the window, bookcase, file cabinets, heavy mirrors and other object, could that fall, आपके घर में ऐसी जो भी चीज़े जो गिर सकती है, vibration से उससे आप दूर रहे, kitchen में, आप refrigerator, cooking gas, store और overhead cabinets, इन सभी से दूर रहे, अगला है, turn off the power supply and gas supply, आपके घर में जो gas supply है और power supply दोनों को बंद कर देना चाहिए, ताकि किसी भी तरह का दूसरा loss भी ना हो, okay, यहीं पर आपका chapter खतम होता है, thank you